जोहार दोस्तों, स्वागत है आपका अपना YouTube channel KR Exam में। दोस्तों जैसे कि आप सभी को मालूम है कि कल की डेट में जेपीएससी पीटी का जो एग्जाम है वह आपका फाइनली कंडक्ट करा लिया गया है, लेकिन उसमें जो पेपर लीक होने की खबर है वो अभी बहुत ही चर्चा में है। ठीक है, यदि सच में आपका पेपर लीक किया गया है तब तो एग्जाम रद्द होना तय है, एग्जाम आपका रद्द होकर ही रहेगा। लेकिन यदि सरकार को कोई ठोस सबूत नहीं दिया गया तब तो एग्जाम रद्द होने की कोई संभावना ही पैदा नहीं होता है। उनको ठोस सबूत चाहिए कि पेपर सच में लीक हुआ है। ठीक है, उनको यदि कोई ठोस सबूत नहीं मिलता है तब तो एग्जाम आपका रद्द नहीं हो सकता है। और ऐसे में कल की डेट में जो आपका एग्जाम लिया गया है उसी के अनुरूप आपका आगे की जो प्रक्रिया है वो आपका किया जाएगा। ठीक है, जैसे कि कल जहाँ जहाँ पर आपका एग्जाम लिया गया है सभी जगहों में वीडियोग्राफी हुआ पेपर को खोलते समय, तो जो जो जगहों में पेपर लीक किया गया है उन जगहों से भी वीडियोग्राफी मंगाया जाएगा। यदि सच में उन जगहों में यदि वीडियोग्राफी नहीं मिल पाया उस हिसाब से तो फिर एग्जाम जो है वो रद्द हो जाएगा। और यदि वीडियोग्राफी उन लोग के द्वारा यदि दिखा दिया गया तो फिर आपका एग्जाम जो है वो रद्द नहीं हो सकता है। जो एग्जाम ले लिया गया है उसी के अनुरूप आपका आगे की प्रक्रिया होगी। ठीक है, और ऐसे में आपका जो कट ऑफ है वो कितना जा सकता है इसी पर इस वीडियो में हम लोग डिटेल में बात करेंगे। तो चलिए दोस्तों देखते हैं पूरी अपडेट को। और इससे पहले यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साइड पे बेल आइकॉन की घंटी है उसको भी दबा लीजिए ताकि दोस्तों आपके एग्जाम से संबंधित आपको हमेशा सही जानकारियां मिलते रहे। तो चलिए दोस्तों देखते हैं पूरी अपडेट। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता दूं, देखिए जेपीएससी का जो आपका एग्जाम कंडक्ट किया गया उसमें मैक्सिमम स्टूडेंट का जो एवरेज मार्क है उसी के हिसाब से मैं यहाँ पर आपको कट ऑफ बता रहा हूँ। ठीक है, देखिए सबसे पहले जो आपका पेपर वन हुआ तो पेपर वन सबसे पहले आपको थोड़ा हार्ड लगा होगा पेपर टू के तुलना में। यदि पेपर टू देखा जाए तो उसका लेवल आपका मॉडरेट लेवल का था, जबकि पेपर वन यदि देखा जाए तो पेपर टू के तुलना में आपको थोड़ा हार्ड लगा होगा। ठीक है, और उसमें जो सभी स्टूडेंट्स का एवरेज मार्क है दोस्तों वो लगभग साठ से सत्तर के बीच में है। ठीक है, यदि देखा जाए तो पैंसठ नंबर जो है वो पैंसठ नंबर जो है वो लगभग सभी स्टूडेंट का आ ही जा रहा है। और यदि कोई बोलेगा कि मैं नब्बे मार्क आया हूं तो वो तो टॉपर है, उसका बात अलग है। ठीक है, लेकिन एवरेज मार्क यदि देखा जाए तो पैंसठ नंबर जो है वो लगभग आपका एवरेज मार्क यहाँ पर आ रहा है। ठीक है, सभी स्टूडेंट का। ठीक है, अब बात करते हैं पेपर टू का। तो पेपर टू में दोस्तों यदि देखा जाए तो पेपर टू आपका पेपर वन की तुलना में थोड़ा आसान था और उसमें आपका झारखंड का क्वेश्चन था। ठीक है, जो कि आपका काफ़ी आपको आसान लगा होगा। और उसमें यदि देखा जाए तो सत्तर से अस्सी के बीच में तो सभी स्टूडेंट मार्क कर ही आया है और सभी का सही भी है। ठीक है, सत्तर अस्सी सभी जो है वो सही करके ही आए हैं। यदि इसमें भी देखा जाए तो एवरेज मार्क आपका पचहत्तर है। ठीक है, तो यदि एवरेज मार्क यदि इधर देखा जाए पचहत्तर और उधर देखा जाए यदि पैंसठ तो इधर आपका जीरो और इधर सात सात चौदह एक सौ चालीस। ठीक है, तो एक सौ चालीस नंबर यदि you are category में, ठीक है, यदि आप जनरल कैटेगरी में हैं, यदि आप जो है एक नंबर यदि आपका यदि सही हो रहा है दोस्तों तो फिर आप लोग मेंस की तैयारी में लग सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर आपका एक गुना का सिलेक्शन नहीं होगा बल्कि पंद्रह गुना का सिलेक्शन होगा। यदि मान लीजिए तीन सौ सीट है तो तीन सौ का आपका जो है यहाँ पर आप लोग पंद्रह गुना कर दीजिए पैंतालीस सौ, ठीक है, तो लगभग पैंतालीस सौ का आपका यहाँ पर चयन किया जाएगा मेंस के लिए। इसीलिए यदि आपका एक सौ चालीस नंबर भी यदि आपका आ रहा है यूआर में, ठीक है, तो आप लोग मेंस की तैयारी में लग सकते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं दोस्तों ओबीसी का, और इन दोनों का ज़्यादा अंतर नहीं रहता है। यदि देखा जाए तो एक सौ तीस से पैंतीस के बीच में यदि आपका आ रहा है तो फिर आप लोग जो है यहाँ पर तैयारी में लग सकते हैं दोस्तों मेंस की तैयारी में, ठीक है। अब बात करते हैं एससी कैटेगरी के लिए, और एससी कैटेगरी का यदि दोस्तों एक सौ पच्चीस नंबर भी यदि आपका आ रहा है, ठीक है, एक सौ पच्चीस से तीस के बीच में, तो आप लोग आराम से तैयारी कर सकते हैं मेंस का, आपको कोई नहीं रोक सकता, ठीक है, आपका जो है सिलेक्शन हो सकता है यहाँ पर, ठीक है। अब बात करते हैं एसटी कैटेगरी में। देखिए एसटी कैटेगरी का जो आपका कट ऑफ है दोस्तों वो यहाँ पर यदि देखा जाए तो यदि आपको एक सौ पंद्रह नंबर भी यदि आपका आ रहा है ना, पिछले बार का भी यदि आप लोग एसटी कैटेगरी का कट ऑफ देखिएगा तो पिछले बार की तुलना में भी आपका यही लगभग आपका कट ऑफ रहेगा, ठीक है। देखिए ये आपका एक सौ पंद्रह से बीस के बीच में यदि आपका आ रहा है दोस्तों तो आप लोग तैयारी आराम से कर सकते हैं मेंस की, ठीक है। और यदि आपका एग्जाम रद्द नहीं होता तो, यदि रद्द हो जाएगा तो फिर आपको ये सब सोच के कोई फायदा ही नहीं है, ठीक है। अब बात करते हैं पीडब्ल्यूडी स्टूडेंट के लिए, और पीडब्ल्यूडी स्टूडेंट की संख्या झारखंड में बहुत ही कम है, और उसके हिसाब से यदि देखा जाए तो आपका जो है जितने भी आपका सीट दिया गया है अच्छा सीट दिया गया है, और उसका भी जो है तीन गुने का चयन किया जाएगा। तो यहाँ पर यदि आपका सौ नंबर भी यदि आपका आ रहा, सौ नंबर यदि मतलब सौ क्वेश्चन यदि आप लोग सही करके आए दोस्तों दोनों पेपर मिला के, तो फिर आप लोग जो है मेंस की तैयारी में लग सकते हैं, ठीक है, सोच सकते हैं मेंस की तैयारी करने के लिए। और यदि ओवरऑल देखा जाए अदर स्टूडेंट, यदि ओवरऑल कुल मिलाकर यदि देखा जाए तो एक सौ तीस नंबर यदि कोई भी स्टूडेंट का एक सौ तीस नंबर नहीं एक सौ तीस क्वेश्चन जो है यदि दोनों पेपर मिला के यदि आपका सही हो रहा है, ठीक है, तो आप लोग मेंस की तैयारी में आराम से, से लग सकते हैं। आप जो है यहाँ पर मेंस की तैयारी कर सकते हैं, आपको कोई रोक नहीं सकता, हो सकता है आपका सिलेक्शन, ठीक है। तो, तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको लगभग सभी जानकारियाँ मिल गई होगी। अब आगे देखा जाए कि आपका यही पेपर रहता है या फिर पेपर रद्द होता है, ठीक है। जय हिंद दोस्तों।